Hello friends, welcome to wise Gyan. आज हम लोग motor vehicle act 1988 के chapter 14 MISCELLANEOUS जो पार्ट्स है उसे देखेंगे। जो chapter 14 है इसमें जनरल बातें लिखी गई है, जो भी चीज़ें मेंशंस नहीं है चैप्टर्स जैसे chapter 1 से लेकर 13 तक वो यहाँ पे मेंशन है। कुछ चीज़ें जो कि जनरल बातें यहाँ पे लिखी गई है। Okay, section 211 power to levy fee, तो जो भी फी है कौन कहाँ पे कितना फ़ी इम्पोज किया जाएगा, कितना फ़ी को आपको देना है या क्या करना है, कौन इस पे रूल्स बनाएंगे, मीन्स किसे पावर दिया गया। जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट है या स्टेट गवर्नमेंट है, तो हम लोगों ने बहुत सारे चीज़ों पे पढ़ा था कि स्टेट गवर्नमेंट कुछ पे रूल्स बना सकती है, स्टेट कहीं पे सेंट्रल गवर्नमेंट बना सकती है। तो वो सब जितने भी प्रोविजंस है उस पर फी कितने लगेंगे, कौन से, जैसे कुछ बैजेज के लिए, कोई काउंटर सिग्नेचर के लिए, कोई परमिट्स के लिए, इस तरह से जो भी फी लगेंगे वो सब चीज़ों के बारे में पावर दिया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट को या स्टेट गवर्नमेंट को, जिसके पास जुडिक्शन है वो चीज़ें वो वहाँ पे करेंगे। बशर्ते स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि हाँ इस क्लास ऑफ पर्सन को एग्जम्प्ट करना चाहिए फी से, तो वो उन पे डिपेंड करता है, वो किसी भी पर्सन को एग्जम्प्ट कर सकती है पेमेंट के लिए, या तो पार्शली फी, पार्शली फी के लिए या फुल फी के लिए उसे एग्जम्प्ट कर सकती है। जैसे गर्ल्स के लिए कहीं पे, आ, एग्जम्प्ट कर सकती है या किसी कैटेगरी के लिए, दिव्यांग लोगों के लिए, वो चीज़ें पे स्टेट गवर्नमेंट डिसाइड कर सकती है या सेंट्रल गवर्नमेंट। ओके, जो जिस जुडिक्शन में आता है, जैसे कुछ चीज़ों पे पावर है सेंट्रल गवर्नमेंट का तो सेंट्रल गवर्नमेंट उसमें रूल्स बना सकती है या स्टेट गवर्नमेंट उस पर रूल्स बना सकती है। नेक्स्ट जो हमारा है section 211A, use of electronic forms and documents. तो जो भी डॉक्यूमेंट्स है, तो आप लोगों को पता है ये जो 211A है ये अमेंडमेंट में ऐड किया गया है 2019 के अमेंडमेंट में। ओके, तो हम लोग साथ में अमेंडमेंट भी ले रहे हैं, तो यहाँ पे हम लोग ने डिस्कस किया है कि इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म्स और डॉक्यूमेंट्स को यूज किया जाएगा। आप लोगों ने अभी, अभी जस्ट जो न्यूज आया था, न्यूज है कि इलेक्ट्रॉनिक्स जो आपको डीएल या आरसी है, ये सब चीज़ें आपको लेके नहीं जाना, आपको डिजिटल सारे चीज़ें वेरीफाई कर दिए जाएंगे। तो यही चीज़ों को इन्हेंस करने के लिए, डिजिटली इन्हेंस करने के लिए ये सब चीज़ें use of electronic forms and documents को बढ़ावा दिया गया है। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है section 212 publication, commencement and laying of rules and notifications. तो जो भी एक्ट है, जो भी रूल्स है, जो भी, तो उसको ऑफिशियल गजट में पास करना होता है। ऑफिशियल गजट में ऐसे नहीं कि कोई रूल्स बना दिया गया बड़वली, उसको ऑफिशियल गजट में, और जो भी रूल्स है, जो स्टेट गवर्नमेंट के रूल्स है, तो वो स्टेट लेजिस्लेचर से पास होना चाहिए। जैसे कोई भी रूल्स बनता है तो वो जैसे विधानसभा से पास होना चाहिए, जैसे अगर सेंट्रल गवर्नमेंट का है तो वो वहाँ से लोकसभा से राज्यसभा से पास होना चाहिए, तब जाके कोई भी पब्लिकेशन, कोई भी नोटिफिकेशन या रूल्स उसमें मॉडिफिकेशन या ऐड होते हैं। ओके, तो इस तरह से जो भी रूल्स हैं वो रूल्स फॉलो किया जाएगा। नेक्स्ट जो हमारा section 213 appointment of motor vehicle officer. तो जो motor vehicle ऑफिसर का अपॉइंटमेंट होता है, जब हम लोगों ने बिहार मोटर व्हीकल्स रूल्स पढ़ रहे थे तो वहाँ पे भी हमने डिस्कस किया था कि स्टेट गवर्नमेंट डिसाइड करती है सेंटर जो भी ऑफिसर्स के अपॉइंटमेंट के लिए जो भी रूल्स होते हैं, जो मिनिमम जो क्वालिफिकेशन होते हैं कि इस क्वालिफिकेशन में हो गए, तो ये सब चीज़ें जो रूल्स बनाती है उस पर स्टेट गवर्नमेंट बनाती है। लेकिन इसमें एक चीज़ें थी जो सेंट्रल गवर्नमेंट रूल्स बना सकती है, उनके पास भी एक पावर है कि वो minimum qualification, minimum qualification decide करेगी कि अपॉइंट जो ऑफिसर के अपॉइंटमेंट हो गई, जैसे motor vehicle inspector का जो बहाली है अभी, तो उसमें क्या होगा कि उसमें अभी जो मिनिमम क्वालिफिकेशन, जैसे ऐसा नहीं कि कोई स्टेट गवर्नमेंट उसे कह दे कि नहीं आप ट्वेल्थ पास है तो ही भर सकते हैं, तो वहाँ पे आप लोगों को वहाँ पे ये सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगी कि मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या होगा। वो ऐसे कर देगी कि हाँ कम से कम आपको ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग या मैकेनिकल इंजीनियर होने चाहिए, डिप्लोमा या बीटेक, तो ये मिनिमम डिप्लोमा कर दिया जाए तो जो स्टेट गवर्नमेंट है वो बीटेक पे भी ले सकती है, या मिनिमम तो डिप्लोमा रखना ही पड़ेगा। इस तरह से क्राइटेरिया आप समझ सकते हैं क्या बातें कहना चाह रही है। नेक्स्ट जो हमारा section 214 effect of appeal and revision on order passed by original authority. तो जो अथॉरिटी है, ओरिजिनल अथॉरिटी है, मान लेते हैं कि आपने डीएल आपने इशू करवाने के लिए गए और उसके आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं इस कारण या कोई भी कारण से आपको रिन्यू नहीं किया गया, इशू नहीं किया गया, तो आप क्या कर सकते हैं, आप अपील कर सकते हैं इसके लिए। अगर आपको लगता है कि हाँ आप सेटिस्फाइड अगर नहीं है तो आप इसके लिए अपील कर सकते हैं एप्लीएट अथॉरिटी के पास। तो आ, वो जो ओरिजिनल अथॉरिटी का जो ऑर्डर पास है वो तब तक वैलिड रहेगा जब तक कि अपीलिएट अथॉरिटी, एप्लीएट अथॉरिटी है उस पर कोई नोटिस नहीं दे देता है कि हाँ ये सही है या गलत है, तब तक जो ओरिजिनल अथॉरिटी है उसके द्वारा पास जो ऑर्डर है वो तब तक वैलिड रहेगा। ओके, जो नेक्स्ट हमारा सबसेक्शन 2 में, इसी में कि जो सबसेक्शन 1 है कि अगर कोई एप्लीकेशन देता है okay person renewal of permit के लिए, परमिट के रिन्यूअल करने के लिए, और रिजेक्ट कर दिया जाता है ओरिजिनल अथॉरिटी के द्वारा, तो अगर कोई पर्सन रिजेक्शन के बाद अगर उसे लगता है कि उसके साथ गलत हुआ है तो वो एप्लीएट अथॉरिटी के पास जाएगा, और एप्लीएट अथॉरिटी के पास गया कोई भी चीज़ और उस समय उसके बीच में ही उसके जो लाइसेंस है, जो परमिट है, उसका एक्सपायरी, एक्सपायर हो जाता है। ओके, तो एक्सपायर हो जाने के कारण क्या होगा, कि उसके जो व्हीकल के जो काम धंधे जो होंगे, काम शुरू नहीं हो पाएंगे, मीन्स कि वो चला नहीं सकता है। तो जो एप्लीएट अथॉरिटी है, जब तक उसके नोटिस नहीं आते हैं, उनके जो डायरेक्शन नहीं आते हैं, तब तक एप्लीएट अथॉरिटी वो कर सकती है कि वो वैलिड कर सकती है उस परमिट को, जब तक कि एप्लीएट अथॉरिटी का कोई कोई नोटिस नहीं आ जाता है। ओके, तब तक उसका जो परमिट है उसको वैलिड कर सकती है, ये एप्लीएट अथॉरिटी कर सकती है। मीन्स कि इस केस में क्या था कि ओरिजिनल अथॉरिटी के जो पावर है, जो ऑर्डर पास किए गए वो वैलिड रहेंगे, लेकिन जब अगर परमिट का अगर एक्सपायरी हो जाता है बीच में ही, तो इस केसेस में वो वैलिड कर सकती है ताकि उसका जो भी ट्रांसपोर्ट है, व्हीकल्स है, वो सब चलते रहे, उसका काम शुरू होते रहे जब तक कि कोई नोटिस नहीं आता। Okay, section 215 road safety council and committees. तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो ऑफिशियल गजट में कंस्टिट्यूट कर सक करेगी नेशनल रोड सेफ्टी काउंसिल। तो ये ये गठन हो चुका है नेशनल रोड सेफ्टी कमेटी का, ओके, काउंसिल कमेटी का, जो क्या करेगी, जैसे ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, स्टेट गवर्नमेंट भी ऑफिशियल गजट में, ऑफिशियल गजट के नोटिफिकेशन में कंस्टिट्यूट कर सक करेगी स्टेट रोड सेफ्टी काउंसिल का। ओके, और इसी तरह से अगर डिस्ट्रिक्ट के लिए district road safety committee for each district in the state. Okay, बहुत जगह ये सब चीज़ें लागू हो चुके हैं, ये सब चीज़ें तो लागू हैं, बट कहीं कहीं डिस्ट्रिक्ट में लागू नहीं है, बट बहुत सारे जगहों पे डिस्ट्रिक्ट रोड सेफ्टी कमेटी भी चल रहे हैं। Okay, section 215A power of central government and state government to delegate. Means कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर है कि जो भी पावर है उसको किसे देना है, किस अथॉरिटी को देना है, कौन कौन से पावर किसे देना है, ये चीज़ों पे, ये सब चीज़ें पे स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है। मीन्स कि जिस जो जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जो पावर है तो वो पावर किस अथॉरिटी को देना है, उसके ये पावर किसे देना है। स्टेट गवर्नमेंट के पास जैसे कुछ बहुत सारे पावर है तो उसमें से ये पावर motor vehicle inspector को देना है, ये पावर चेयरमैन को देना है, ये सब चीज़ों पे पावर, ये सब चीज़ों पे रूल्स बनाने का जैसे स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट ये कर सकती है। ओके, कि किसकी क्या, जैसे स्टेट गवर्नमेंट है वो किसके कौन से अथॉरिटी के पास क्या पावर रहेगा, क्या फंक्शन रहेगा, क्या ड्यूटी रहेगा, ये सब चीज़ें। उसी तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगी किससे किस किस तरह का पावर मिलेगा, किससे फंक्शन क्या फंक्शन रहेगा, किसका क्या ड्यूटी रहेगा, ये सब चीज़ें यहाँ पे है। नेक्स्ट जो हमारा है section 215B national road safety boards. तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो सेंट्रल रोड कमेटी।
okay, state road committee है, उसी, उसी को कोऑर्डिनेट करने के लिए, दोनों के बीच में कोऑर्डिनेशन के लिए ये नेशनल रोड सेफ्टी बोर्ड है। तो वो क्या काम करेगी, जैसे कोई भी motor vehicle का रजिस्ट्रेशन और लाइसेंसिंग के बीच में क्या होना चाहिए, सेफ्टी इक्विपमेंट के बारे में किस तरह के formulation and standards of road safety होगा, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा होगा, कंट्रोल ऑफ ट्रैफिक किस तरह से वर्क करना है, किस तरह से कंट्रोल करना है, ओके, ये सब चीज़ों पे नेशनल रोड सेफ्टी बोर्ड्स काम करेगी। ये सारी चीज़ें सेफ्टी पे डिपेंड करेगी। The promotion of new vehicle technology, okay, ये सब चीज़ों पे ये काम करती है। जैसे safety vulnerable road users means कि जो भी असुरक्षित रूप से रोड का यूज करते हैं उसकी सेफ्टी के लिए जो भी प्रोग्राम है एडुकेट करने के लिए ड्राइवर को, यूजर्स को, ओके, जो भी रोड यूजर्स है उसको, ये सब चीज़ों पे जो काम करेगी वो काम करेगी national road safety boards. Okay, next जो हमारा section 215C power of central government to make rules. तो हम लोगों ने पढ़ा कि पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के क्या-क्या रूल्स है। ओके, तो use of electronic form, okay, filling document, issue of grant of licence, permit, okay, sanction, approval, endorsement, ये सब पेमेंट, ये सब सेक्शन 211A में जो मेंशन थे तो वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में हो सकते होंगे। ये सब चीज़ों पे सेंट्रल गवर्नमेंट रूल्स बनाएगी। मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, ओके, ये भी हम लोगों ने अभी पढ़ा था motor vehicle डिपार्टमेंट के, ओके, ये इस पे रूल्स सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी। The terms and condition of appointment of chairman and member of national road safety boards, okay, इस पे भी रूल्स सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी। मीन्स कि नेशनल रोड सेफ्टी बोर्ड्स में कौन जो चेयरमैन और मेंबर के जो अपॉइंटमेंट के कंडीशंस होंगे वो कैसे होंगे, क्या होंगे। Okay, other function of the national road safety board, क्या और फंक्शन हो सकते हैं, उस पर रूल्स सेंट्रल गवर्नमेंट बना सक बनाएगी। Other matter which is to be prescribed और in respect of which provision to be made by rules by central government, mean की और चीज़ें जो भी है सेंट्रल गवर्नमेंट की उस पर रूल्स सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी। जो सेक्शन 215D है power of state government to make rules, तो इलेक्ट्रॉनिक्स फॉर्म्स का जो भी चीज़ें हैं सेक्शन 211A में, जो वो चीज़ें स्टेट गवर्नमेंट्स भी उस पर रूल्स बना सकती है। जो भी ड्यूटी है, क्या कर्तव्य रहेगा, क्या काम होगा किसी भी motor vehicle डिपार्टमेंट के जो ऑफिसर्स होंगे, जो उसके, वो सब पे रूल्स सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट्स बनाएगी। Okay, any other matter which is to be, जो भी प्रिस्क्राइब है स्टेट गवर्नमेंट के रूल्स के अंदर, तो वो सब चीज़ों पे स्टेट गवर्नमेंट रूल्स बनाएगी। इसमें इन जनरल बातें लिखी गई है। Okay, section 216 power to remove difficulties, तो कोई भी डिफिकल्टी है, जैसे कोई एक्ट मतलब कोई भी रूल्स है, रेगुलेशन है, अगर उसमें कोई डिफिकल्टी है तो सेंट्रल गवर्नमेंट उसको रिमूव कर सकती है उस डिफ़िकल्टीज को। ओके, बशर्ते कि अगर जो ऑर्डर पास हुए वो 3 साल से पुराना नहीं होना चाहिए। ओके, क्योंकि जो भी ऑर्डर्स हैं उसे डिफ़िकल्टीज अगर उसमें तो वो 3 साल के अंदर ही पता चल जाएगा। Okay, section 217 repeal and saving, तो जो motor vehicle act 1939 है उसको रिपेल कर दिया गया, उसे हटा दिया गया है और रिमूव कर दिया गया। और जो सेक्शन जो एक्ट आए हैं वो motor vehicle act 1988 है। ओके, तो ये चीज़ें यहाँ पे मेंशन है कि जो पहले motor vehicle act 1939 था उसको रिपेल करके 1988 motor vehicle act आया है। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है section 217A renewal of permits, driving licence and registration granted under the motor vehicle act 1939। Means कि कोई भी परमिट है, ये बहुत ही जो परमिट है 1939 में अगर कोई इशू है, अगर उसको रिन्यूअल करवाना है तो वो motor vehicle act 1988 के, के तहत होगा अब। ओके, ये चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। ये सब चीज़ें थी जो MISCELLANEOUS में पार्ट्स थी, ये चीज़ें हमने डिस्कस किया है। तो आज हमारा जो motor vehicle act 1988 के सारे जो चैप्टर्स थे उसे हमने कंप्लीट किया है और जितने भी क्वेश्चंस थे सारे चैप्टर्स के सेपरेट हमने क्वेश्चंस के भी सीरीज लाए हैं। ओके, और आप लोग ज़रूर कमेंट करें कि आप लोग आगे जो नेक्स्ट आप सेंट्रल मोटर व्हीकल्स रूल्स पढ़ना चाहते हैं या नहीं। Thanks for watching.